नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो हम लोग भारत एवं उत्तर प्रदेश में ग्राम विकास एवं उससे संबंधित पंचायती राज व्यवस्था इत्यादि की जो सभी योजनाएँ हैं उसके बारे में पढ़ रहे थे। दो पार्ट्स में मैंने बहुत महत्वपूर्ण योजनाओं की आपको जानकारी पहले भी दे दी है और आज ये तीसरी सीरीज है इस क्रम में। अभी कम से कम दो या तीन पार्ट इसके और बनाने पड़ेंगे, तब जाके सारी योजनाएँ कंप्लीट होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक पहले और दूसरे लेक्चर्स नहीं देखे हैं इस सीरीज के, वो उसको ज़रूर देख लें, क्योंकि सभी लेक्चर्स जो इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि सभी में अत्यंत उपयोगी योजनाएँ जो परीक्षा में अति संभावित हैं उनके बारे में जानकारी दी जा रही है। तो आज का पहला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र में जीवन स्तर के लिए महत्वपूर्ण सामाजिक एवं आर्थिक आधारभूत अधोसंरचना के लिए निम्नलिखित तत्वों की पहचान की गई है। इनमें से कौन-कौन से तत्व हैं जो ग्रामीण क्षेत्र में जीवन स्तर को सुधारने के लिए जो योजनाएँ बनाई जाती हैं उसमें उनको शामिल किया जाता है। तो जितनी भी शुरुआती पंचवर्षीय योजनाएँ थीं उनमें स्वास्थ्य, प्रारंभिक शिक्षा, स्वच्छ पेयजल, आवास एवं सड़कें, ये सभी शामिल किया जाता था। उस समय स्वच्छता पर विशेष जोर नहीं होता था, इसलिए इस प्रश्न का उस परिप्रेक्ष्य में उत्तर ए होगा। लेकिन अगर ये वर्तमान परिप्रेक्ष्य की में अगर ये पूछा जाएगा तो इस स्थिति में स्वच्छता पर भी अब विशेष ध्यान दिया जा रहा है और लगभग सभी योजनाओं में स्वच्छता को शामिल किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जातियों के लिए स्पेशल कंपोनेंट के अंतर्गत अंशक्रम हेतु ब्याज रहित ऋण एवं अनुदान का प्रावधान कितने प्रतिशत अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लोगों के लिए रखा गया? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? निर्बल वर्ग के लिए 30% में से आने वाले लगभग 50% अनुसूचित एवं जनजाति के लोगों के लिए स्पेशल कंपोनेंट में प्रावधान रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। इसमें पंचायती राज से संबंधित समितियां और उन्होंने क्या-क्या सुझाव दिए थे इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो बलवंत राय मेहता समिति जो सबसे महत्वपूर्ण है, इसने त्रिस्तरीय यानी तीन लेयर की पंचायत व्यवस्था का सुझाव दिया था। अशोक मेहता ने द्विस्तरीय पद्धति के लिए सुझाव दिया था। वहीं पर एल एम सिंघवी समिति ने स्थानीय स्वशासन पद्धति के बारे में अपनी रिपोर्ट में बताया था और जी we are Rao इन्होंने प्रतिनिधित्व के तरीके में सुधार हेतु अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। पंचायती राज व्यवस्था में शासन प्रणाली की संरचना क्या होती है? तो जो वही त्रिस्तरीय की बात हो रही है, ग्राम स्तर, खंड स्तर और जिला स्तर पर स्थानीय स्वशासन की त्रिस्तरीय संरचना पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत आती है और संविधान के अनुच्छेद 243 खा के अनुसार पंचायती व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन त्रिस्तरीय है, जो कि ग्राम स्तर, मध्यवर्ती स्तर जो कि खंड स्तर हो जाता है और जिला स्तर जो इसका उच्चतम स्तर होता है। किंतु मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत का उस राज्य में गठन नहीं किया जा सकेगा जिनकी जनसंख्या 20 लाख से कम है। एक ये प्राविधान है जो इम्पोर्टेंट है, यानी जिस राज्य की जनसंख्या 20 लाख से कम है वहाँ पर खंड स्तर के जो है पंचायतें नहीं गठित होंगी। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल आपूर्ति में तेजी लाने के लिए राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन, इसको नोट कर लीजिए, इसका ईयर जरूर पूछा जा सकता है। तो राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन उन्नीस सौ इक्यानवे में लॉन्च हुआ था। सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय जल आपूर्ति और स्वच्छता कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। ये भी एक इम्पॉर्टेंट कार्यक्रम है, ये भी नोट कर सकते हैं आप। राष्ट्रीय जल आपूर्ति और स्वच्छता कार्यक्रम प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। इसके बाद सरकार ने त्वरित ग्रामीण जल आपूर्ति कार्यक्रम की शुरुआत की। ये कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर। तो दूसरी महत्वपूर्ण योजना जल के क्षेत्र में ये है। और संघ शासित क्षेत्रों की सहायता के लिए पेयजल आपूर्ति की गति में तेजी लाने के लिए ये योजना की गई थी। इस पूरे कार्यक्रम को एक मिशन जैसा दृष्टिकोण दिया गया और उन्नीस सौ छियासी में इस महत्वाकांक्षी परियोजना को राष्ट्रीय पेयजल मिशन यानी एन डी डब्ल्यू यू एस का नाम दिया गया। तो तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको क्या याद रखना है, राष्ट्रीय पेयजल मिशन की शुरुआत उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। इसके बाद इस राष्ट्रीय पेयजल मिशन को ही बाद में इसका नाम बदल दिया गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन का नाम दे दिया गया था। तो इसमें चार महत्वपूर्ण वर्ष हैं इस प्रश्न में और उनसे संबंधित योजनाएं, उसको स्पेशली नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिला ग्राम विकास अधिकरण का कार्य क्या होता है? तो जिला ग्राम विकास अधिकरण जो होता है उसमें ग्रामीण विकास के लिए योजनाएं बनाना, शासन से प्राप्त अनुदान और को ग्राम पंचायतों को आवंटित करना और विकास परियोजनाओं का अनुमोदन करना, यानी ये सभी जो है ग्राम विकास प्राधिकरण के कार्य हैं। अगला क्वेश्चन, भारत में पंचायती राज व्यवस्था निम्न राज्यों में सर्वप्रथम किसमें प्रारंभ हुई थी? तो ये सभी लोग जानते हैं कि सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ से प्रारंभ हुई थी? नागौर जिला राजस्थान से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। लेकिन प्रश्न में क्या है, यहाँ पर राजस्थान नहीं दिया गया है, इसलिए हमको इसके बाद जो योजना योजना कहाँ प्रारंभ हुई, आंध्र प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था इसके बाद लागू हुई थी, इसलिए हमको विकल्प में से दूसरा राज्य यानी तत्पश्चात आंध्र प्रदेश भी इस व्यवस्था को अपने यहाँ लागू कर पंचायती राज प्रणाली लागू करने वाला देश का दूसरा राज्य बना। तो विकल्प से हमको आंध्र प्रदेश को चुनना पड़ेगा। और संविधान के अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायतों के गठन के निर्देश दिए गए हैं, जो कि नीति निर्देशक तत्व का एक भाग है। अगला पॉइंट देखते हैं, पंचायती राज को वैधानिक स्थिति प्रदान करने की संस्तुति निम्न में से किस कमेटी द्वारा की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट है। L M Singhvi, L M Singhvi committee द्वारा 1986 में जो संस्तुति प्रस्तुत की, उसके द्वारा उन्होंने कहा कि पंचायतों को अगर संवैधानिक स्थिति प्रदान की जाएगी तो ये जो है अच्छे से काम कर पाएंगे। और साथ ही सिंघवी समिति ने पंचायत चुनाव को गैर दलीय आधार पर कराने की अनुशंसा की थी, यानी जो पंचायत के चुनाव हो उसमें कोई भी राजनीतिक पार्टी भाग ना ले, बिना दल का यानी निर्दलीय व्यक्ति ही उसमें जो है चुनाव के लिए लड़े, लेकिन ये सिफारिश उसमें नहीं मंजूर हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पंचायतों में से किन्हें उत्तर प्रदेश में जिला योजना में सम्मिलित किया जाता है? तो इनमें से नगर पंचायत, ग्राम पंचायत और क्षेत्र पंचायत तीनों ही जिला परियोजना में सम्मिलित की जाती हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश जिला योजना समिति अधिनियम 1999, ये भी वर्ष याद रख लीजिए, पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश जिला योजना समिति अधिनियम जो है किस वर्ष का है, 1999 का है। इसके अनुसार जिला योजना के अंतर्गत ऐसे विषय समाविष्ट होंगे जो यथास्थिति ग्रामीण क्षेत्रों के लिए संयुक्त प्रांत पंचायती राज अधिनियम जो उन्नीस सौ सैंतालीस का है और उत्तर प्रदेश क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत अधिनियम 1961 तथा नगरीय क्षेत्र के लिए उत्तर प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1916 या उत्तर प्रदेश नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में प्रमाणित किए हुए हों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है? तो ये करंट से रिलेटेड भी क्वेश्चन है। हिमाचल प्रदेश द्वारा अपना वन अपना धन योजना हिमाचल प्रदेश द्वारा प्रारंभ की गई है। इसका उद्देश्य राज्य में वनारोपण की क्रियाविधि को आगे बढ़ाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आम आदमी बीमा योजना बहुत बार पूछा गया है, खासकर पीसीएस के एग्जाम में, के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इस योजना के अंतर्गत बीमाकृत व्यक्ति भूमिहीन ग्रामीण कुटुंब के परिवार का मुखिया अथवा कमाऊ सदस्य होना चाहिए। तो ये कथन बिल्कुल सही है।
बीमाकृत व्यक्ति 30 से पैंसठ वर्ष की आयु का होना चाहिए। ये कथन यहाँ पर गलत है, इसका स्पष्टीकरण क्या है? बीमाकृत व्यक्ति की आयु 18 वर्ष पूर्ण करके और उनसठवें जन्मदिन यानी 60 वर्ष से कम उसकी उम्र हो और 18 वर्ष से अधिक हो, तो इस आयु वर्ग में उसको आना चाहिए। योजना में बीमाकृत व्यक्ति के कक्षा 9 से 12 के बीच पढ़ रहे दो बच्चों तक के निःशुल्क छात्रवृत्ति का भी प्राविधान है, तो ये भी कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अब इसके बारे में और जानकारी देखते हैं। आम आदमी बीमा योजना देश की केंद्र सरकार द्वारा 2007 में प्रारंभ की गई। तो जो सबसे बड़ा बिंदु आपको याद रखना है कि आम आदमी योजना कब प्रारंभ की गई थी? 2007 में। इसका उद्देश्य असंगठित एवं भूमिहीन मजदूरों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना है। इसके लाभार्थी का जीवन बीमा किया जाता है, उससे इसे आकस्मिक समय में आर्थिक सुरक्षा प्रदान होती है। इसमें प्रीमियम कितना होता है? तीस हजार रुपये की सुरक्षा के लिए प्रति व्यक्ति 200 प्रति वर्ष लिया जाएगा, जिसके में से सामाजिक सुरक्षा निधि से 50% प्रीमियम राज्य सरकार तथा संघ क्षेत्र संघ क्षेत्र सरकार द्वारा व्यय किया जाएगा। अन्य पेशेवर समूह के मामले में 50% प्रीमियम नोडल एजेंसी या सदस्य तथा Uttar Pradesh सॉरी राज्य सरकार या संघ क्षेत्र द्वारा वहन किया जाएगा। अब इसमें कुछ प्राविधान है, आप पढ़ लीजिए कि प्राकृतिक मृत्यु की दशा में कितने रुपए मिलते हैं बीमा में, कितने का कवर है, दुर्घटना में मृत्यु में कितना कवर है, अपंगता और आंशिक अपंगता की दशा में कितना कवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधागिरी अभियान ये किस राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो पौधागिरी अभियान हरियाणा द्वारा प्रारंभ किया गया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 15 जुलाई 2018 को पौधागिरी अभियान का शुभारंभ किया गया। इसका उद्देश्य राज्य में हरियाली को बढ़ावा देना तथा पर्यावरण को स्वच्छ रखना है। इस अभियान के तहत मानसून सत्र के दौरान राज्य में 22 लाख से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। Next question, national food for work programme, जिसको हिंदी में आप लोगों ने अक्सर सुना होगा, काम के बदले अनाज योजना, तो इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत 14 नवंबर 2004 को की गई थी। डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम नवंबर 2004 में, सॉरी ये चार है, मैंने शायद 14 बोल दिया है, तो 14 नवंबर 2004 में ग्रामीण विकास मंत्रालय और राज्य सरकारों के परामर्श से यो, योजना आयोग द्वारा देश के चुने हुए 150 सर्वाधिक पिछड़े जिलों में प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें एक और पॉइंट देख लीजिए, यह शत प्रतिशत केंद्र प्रायोजित है, मतलब इसमें राज्य का जो है कोई भी अंशदान नहीं देना पड़ता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में नई राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना कब लागू की थी? 1999-2000 में। कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने नई राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना वर्ष 1999-2000 में लागू की थी। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना एक फसल बीमा योजना है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक आपदाओं, कृमियों एवं रोगों से फसल के नष्ट हो जाने पर बीमा कवरेज के रूप में कृषकों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना जो नैस नाम से पहले मशहूर थी वो 1999 में लागू की गई थी और संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना 2010-11 में रबी के फसल से लागू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली में आते हैं, वही क्वेश्चन है, बस का स्वरूप बदला हुआ है। ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत समिति और जिला परिषद। बाकी आप जो है इसका विवरण पढ़ सकते हैं पॉज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से हमको कथनों पर विचार करना है, पंचायती राज से ही संबंधित हैं, कौन से कथन सही हैं ये बताना है। किसी भी व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी है? 25 वर्ष है। ये बिल्कुल गलत कथन है, क्योंकि कितनी होनी चाहिए? 21 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए। पंचायत के समय पूर्व भंग होने के पश्चात पुनर्गठित पंचायत केवल अवशिष्ट समय के लिए जारी रहती है। बिल्कुल सही कथन है। मान लीजिए कोई पंचायत चल रही है और पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, तो अगर 2.5 साल में दोबारा पंचायत का पुनर्गठन किया जाता है तो जो नई पंचायत आती है, नए पंचायत के सदस्य होते हैं, वो अगले 2.5 साल के लिए ही कार्य करते हैं, ये नहीं कि वो फिर से 5 वर्ष के लिए पूरा कार्य करते हैं। पंचायती राज व्यवस्था में न्याय पंचायतों को किसी को बंदी बनाए जाने की सजा देने का अधिकार निम्न में से किस राज्य में? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। बिहार राज्य में ऐसी व्यवस्था है कि बिहार पंचायती राज अधिनियम के तहत ग्राम न्यायालयों को की व्यवस्था दी गई है कि जिन्हें 3 माह तक की जेल एवं 1000 रुपये तक के जुर्माने की सजा सुनाने की शक्ति उन्हें प्राप्त है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है? यानी जो राज्य सरकार के पास निधि आती है और उसको पंचायतों को या नगर निगमों को स्थानीय शासन के अंदर सभी आते हैं, इनको बंटवारा किया जाता है, वो किसके द्वारा किया जाता है? राज्य वित्त आयोग द्वारा। संविधान के अनुच्छेद 243 झा के तहत राज्यपाल द्वारा गठित राज्य वित्त आयोग राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत सुझाने हेतु उत्तरदायी होते हैं।
अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना के बारे में वर्तमान में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो विधवा की आयु 40 से 79 वर्ष होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। विधवा निर्धनता रेखा के नीचे जीवन यापन कर रही हो, यानी बीपीएल परिवार से हो, और पेंशन की राशि तीन सौ रुपये माह है। तो ये तीनों ही कथन इसमें सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में ग्रामीण विकास हेतु प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना इंपॉर्टेंट है ये। ग्राम सड़क योजना कब प्रारंभ की गई थी? दिसंबर वर्ष 2000 में। भारत सरकार ने 25 दिसंबर 2000 को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत की थी। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य ग्रामीण इलाकों में 500 या इससे अधिक आबादी वाले और पहाड़ी तथा रेगिस्तानी क्षेत्रों में ये बाध्यता कितनी थी? ढाई सौ लोगों की आबादी। गाँव संपर्क संपर्क से वंचित गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ना इसका प्रमुख उद्देश्य था। उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम 1950 के अंतर्गत अंतर्निहित है, यानी किस किस अनुसूची में ये आता है। तो उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम 1950 संविधान की नवी अनुसूची में आता है और इसका नंबर क्या है? प्रविष्टि 11। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? ग्राम पंचायत प्रधान का निर्वाचन ग्राम पंचायत की सीमा की क्षेत्र में निर्वाचन सूची में सम्मिलित सभी निर्वाचकों द्वारा किया जाता है, इसलिए इसका कथन दो यानी बी ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन, श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा प्रारंभ किए गए 20 सूत्री कार्यक्रम में निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र शामिल नहीं था? ये क्वेश्चन मैंने पिछली लेक्चर में भी इसको बताया था डिटेल में, और कौन कौन से 20 घटक हैं ये भी बताया था। तो इसके उत्तर देख लीजिए। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण जो है इससे संबंधित नहीं है। गरीबी हटाओ, पर्यावरण संरक्षण, सबके लिए स्वास्थ्य, इसके अतिरिक्त जनशक्ति, किसान मित्र, श्रमिक कल्याण, खाद्य सुरक्षा, सबके लिए आवास, शुद्ध पेयजल, जन जन का स्वास्थ्य, सबके लिए शिक्षा, अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक एवं अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण, महिला कल्याण, बाल कल्याण, युवा विकास, बस्ती सुधार, पर्यावरण संरक्षण एवं वन वृद्धि, सामाजिक सुरक्षा, ग्रामीण सड़क, ग्रामीण ऊर्जा, पिछड़ा क्षेत्र विकास, ई साधन, ये सभी बिंदु जो है बीस सूत्री कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल होते हैं। ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? तो ग्राम कचहरी का प्रधान सरपंच होता है। ग्राम कचहरी की अवधि पाँच वर्ष तक की होती है। ग्राम कचहरी का जो सरपंच होता है वो ग्राम पंचायत की मतदाता सूची में नामांकित मतदाताओं के बहुमत द्वारा चुना जाता है। सरपंच के साथ साथ एक उप सरपंच सरपंच का भी निर्वाचन होता है, ऐसी व्यवस्था इसमें है। और सरपंच पद के लिए कुल पदों के 50 प्रतिशत के निकटतम स्थान आरक्षित किए गए हैं ताकि समाज के उपेक्षित लोगों की भागीदारी मुख्य रूप से इसमें हो सके।
अब ये पूरा जो है उसके बारे में और डिटेल है, आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना यानी मनरेगा में आयोजना यानी प्लानिंग बनाने व संपादन करने या उसका क्रियान्वयन करने की जिम्मेदारी किसको दी गई है? तो इसकी सभी जिम्मेदारी ग्राम पंचायत की होती है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा की सिफारिशों पर विचार करने के पश्चात एक विकास योजना तैयार करती है और मांग के अनुसार कार्यों के क्रियान्वयन एवं निष्पादन के लिए स्वयं उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च 2018 के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस राज्य में राष्ट्रीय पोषण मिशन की शुरुआत की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान से शुरुआत की गई थी, राजस्थान के झुंझुनू से। इस अवसर पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का विस्तार देश के 640 जिलों में संचालित होगा। राष्ट्रीय पोषण मिशन का गठन 9046.17 करोड़ रुपए की राशि से किया गया है। अब राष्ट्रीय पोषण मिशन के बारे में थोड़ा सा और डीप जान लीजिए। छह वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों तथा महिलाओं में कुपोषण के मामलों से निपटने के लिए सरकार द्वारा कई योजनाएं चलाई जा रही, परंतु इन योजनाओं में आपसी तालमेल एवं मजबूत निगरानी तंत्र न होने के कारण ये योजनाएं अपना लक्ष्य प्राप्त करने में असफल रहीं। राष्ट्रीय पोषण मिशन का उद्देश्य सुदृढ़ निगरानी तंत्र तथा वांछित तालमेल की स्थापना करना तथा तथा भारत को कुपोषण से मुक्त करना है। अब इसका लक्ष्य भी पूछा जा सकता है क्योंकि योजना है, तो इसका लक्ष्य जो क्या है, राष्ट्रीय पोषण मिशन का लक्ष्य छोटे बच्चों, महिलाओं एवं किशोरियों में क्रमशः ठिंगनापन, जिसको ड्वार्फिज्म कहते हैं यानी बौनापन, अल्प पोषण और रक्ताल्पता यानी एनीमिया को कम करना है। अल्प वजनी बच्चों में क्रमशः अल्प वजनी बच्चों में क्रमशः दो प्रतिशत, दो प्रतिशत और तीन प्रतिशत तथा बीस प्रतिशत की कमी लानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का शुभारंभ प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा झारखंड की राजधानी रांची से किस महान विभूति की जयंती पर किया गया है? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर जन आरोग्य योजना का शुभारंभ झारखंड की राजधानी से रांची से किया गया, जो कि 25 सितंबर 2018 को। कन्याश्री प्रकल्प स्कीम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? कन्याश्री प्रकल्प स्कीम पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा प्रारंभ की गई है। इसके अंतर्गत 13 से 19 वर्ष की बालिकाओं को प्रतिवर्ष पाँच सौ रुपये छात्रवृत्ति के रूप में प्रदान किया जाएगा। पंचायत समिति के सदस्य कौन होते हैं, कैसे निर्वाचित होते हैं? प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा आवास योजना गांव में रहने वाले गरीबों को आवास संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जवाहर रोजगार योजना से अलग कर एक स्वतंत्र योजना के रूप में लागू की गई थी। और ये कब लागू की गई थी? 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। इसको जरूर याद रखिएगा। इंदिरा आवास योजना स्वतंत्र रूप से 1 जनवरी उन्नीस सौ से एक योजना के रूप में लागू हुई। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज एक्ट की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल आ सकता है ये। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित हुआ था और कई चरण है इसके पंचायती राज के विकास के उत्तर प्रदेश में, जिसका विवरण जो है मैंने पूरा ये लिख रखा है, आप इसको वीडियो को पॉज करके ज़रूर पढ़ लें। तो उत्तर प्रदेश पंचायती राज एक्ट तो उन्नीस सौ सैंतालीस में बना था, लेकिन अगर क्वेश्चन ये आता है कि उत्तर प्रदेश में पंचायती राज जो है कब से प्रारंभ हुआ था, तो प्रदेश में पंचायती राज 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास से, यानी पंचायतों की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास से मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय बागवानी परिषद या राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में। और इसका मुख्यालय पूछा जा सकता है, इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। अगला क्वेश्चन, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है, यानी पंचायत समिति किस प्रकार की समिति है? तो ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति एक प्रशासनिक प्राधिकरण की तरह कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिला परिषद का प्रधान या हेड कौन होता है? जिला परिषद का प्रधान या हेड उसका अध्यक्ष होता है। उत्तर प्रदेश सहकारी ग्राम विकास बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तर प्रदेश में कोऑपरेटिव रूरल बैंक की स्थापना या सहकारी ग्राम विकास बैंक की स्थापना 1959 में की गई थी। तो दोस्तों आज हम इतने ही क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में इसके आगे के प्रश्न लेंगे और पुराने भी वीडियोस को रिवीजन करते रहिए जिससे आपका ये टॉपिक बिल्कुल सॉलिड हो सके। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।